तो सेटेंग करने से पहले की जो स्पीट थी वह यह थीर. और सेटेंग करने बात की जो स्पीट थी, जो यह थीर. flats देखा आपने कैसे किया मैं आप को बताता हूं, प्लीज वीडियो को लाइक एकशार करेंगे। चीजिए सबसे पहले क्या करना है आपको लोगों को सबसे पहले जाना है आपको Windows पर यहां पर आपको टाइप कर देना है device अब चाहिए तो control पेरिससे भी जा सकते हैं यहांगे आप device manager से ही जाएंगे तो यहां device manager में टाइप किया और यह आगया device इस मैं इधर कंट्रॉल प्राइज उसके वाद आपको क्या करना है यहां पर जो भी आपका एडप्टर है वार्लेस एडप्टर उसकी वह सेटिंग करनी है एक्चुलि यह डिफाल्ट नहीं होती है आपको सेटिंग नहीं आपको स्पीट करना है जो network adapter वाला है जो उपर से आप देखेंगे आपर जो network adapter वाला है इसको यहां पर expand कर देना है आपको कोल्का में तरस wireless network adapter यह अपको यह आपके रचांगा है आपको आपके पाता है आपके hardware के उपर आपके अलग जो भी आपके PC कंपोनेंट्स आप यूज कर रहे हैं बहुत अलग लग होता है लेकि लास्ट में जाए तर उसके वायरलेस नेट्वर्ट एडप्टर ही लिखा हुआ वहाँ पर होगा तो यहां पर आपको इस पर सेलेट कर लेना है राइट क्लिक करेंगे और यहां पर आपको प्रॉपर्ट सेटिक्स पे ही जाना हूं क्यों मैरी जो इड्वास सेटिक्स से ही complete होगी ऐड्वास सेटिक्स से जाने के बार आपका GPT का वक्म्हेर्ट छो अधने का और से समिंग जो बिल्खा हुआ है इसको यहां पर आपको इनने कर देना है इसका होगा जो भी आपकि भेड़ने होगी वो इस्टेविल रहेगी डेन आपको जो आपको डिसेबल है वो डिसेबल रहने देते हैं नेटवर्क अड्रेस नहीं छेटना आएम को प्रफ़र बेंड यहां पर आपको दो चीजे आपको बेंड देखनों को मिलेंगा पहला प्रफ़र बेंड सेकंड नमर पर जो 2.4 जी घाट है वो आपकी extend पर है कहने के अनुकल जो भी आपकी दूरी है राउटर से यह तक दूर पर तो आप 2.4 जीघाट करेंगे अगर आप राउटर के पास हैं तो आप वहां पर 5 जीघाट करेंगे तो अनव डिफरेंस क्या है कि आग है कि 2.4 जीघाट है वो टीनदे लेकिन उसकी जो लेंथ याजनी आप उससे दूर तक इंटरनेट यूज कर सकते उसकी रेडियस ज्यादे होती है जो 5 GHz है वो आपको speed जवर्जस देगा लेकिन उसकी जो reach है वो बहुत कम होती है तो अगर आपको router के आसपास रहेंगे तो automatic लिए आप 5 GHz पर switch हो या इसके लिए प्रिफर 5 GHz कर देंगे तो यहां पर मैं wireless mode है इसको नहीं चुआ हुआ मैं जो setting है वो यहां पर roaming एक्स एक्सेंड करने में अपकी मदद करेगा यहां पर जो roaming इसको आपको क्लिक करना है यहां पर आप बैलून देखें यहां पर मेरी medium low है जो की default है यहां पर इसको हाइस करेंगे इतना सारा जमेला करने के बात आपको system को restart जरूर है यह मस्ट है ठीक है जो आपको यह setting करने के बाद आपकी speed आती प्लीज के में बाकुशन जरूर बताएगा ऐसी टेकी वीडियो के लिए प्लीज टेकी मुद को सब्सक्राब करें मैं आपको लिए जबदस वीडियो लाता हूं जो आपको कहीं देखने को नही कर जहाँ